Hello दोस्तो, Tune Automation Academy आपका स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं कि आपका vendor we are in touch card आपका इंस्टॉल करें तो यह हमरे पर setup है इसका और इसको जो है वह हम extract करते हैं इससे पहले जब तो यह extract होता है कुछ चीजें आपका इसके लिए बहुत important है पहला तो आपका system है उसमें आपका पासफ़र प्रोटेक्टेट होना चीज़िए कि आप उसको पासफ़र दी थ्रू लॉगिन करें और वह पासफ़र और यूजर ने आपको याद रखना है अगर आपको नहीं ही पता है तो आप इसको find कर सकते हैं control panel में जाकर के control panel user account और user account और यहाँ पर आपको system का name जो है वह यहाँ पर mention होगा एक तो आपको यहाँ पर दूसरा जो है अगर थोड़ी पर settings है तो window 10 में जो है वह आप settings में जाकर के और जहां पर आपकी account settings होती है तो आप इस account settings में जाकर के account info में जाकर के आप इस system में पता कर सकते हैं यह वाला तो इस तरीके से जो हमारा है कि वह आपको name यह याद रखना है तो यह हमारे पास आगया intouch double click service pack 2 हमारे पास है इसमें setup के दो पार्ट है आपकी परा.msi में है आपका दूसरा हमारा exe में है तो हम setup.exe जो है वह उस पर click करेंगे यह आपका msix setup था तो इस पर से यह error दिखाएगा अब exe वाला गर यह है आपका तो यह चल जाएगा आपका इसमें एक और चीज कि आपका जो अब भी हम kada intouch वाला install करने जाते हैं तो .net 3.5 जो है वह आपका निसेसरी installed होना चाहिए अगर वह नहीं है तो यहाँ पर सा option मिलेगा आपको यह आपना कर दिया उसको accept license next और इसके लिए एक और चीज यहाँ पर कि जब भी आप intouch card install करने जाओ तो एक option हमारे यहाँ पर रहते है आपका supplementary components वाला उसको जो है आपको entire features पर क्लिक कर देना है क्योंकि इसी में हमारे पास आपका recipe manager और symbol factory और बहुत सारी options हैं वह hidden रहते हैं तो इस पर क्लिक करने के आपको मिल जाएंगी फिर आपने next करना है यहाँ पर हमारे पास फिर आपका जो है वह name आजाएगा इससे पहले starting में आपका एक point आता है क्योंकि मेरे इसमें dotnet 3.5 installed है तो वह आया नहीं तो क्या आपका कि जैसे आप install पर क्लिक करोगे तो वह आपको option देगा आपको dotnet 3.5 पर और आप उस पर क्लिक करना हो अगर आपका system है पहले सही है तो आपको सीधा next के लिए option देदेगा और नहीं तो आपको name आपको dotnet 3.5 इंटरनेट आपको अपने system से connect करना पड़ेगा और वह option देगा आप download पर क्लिक कर देना और अपना पर install कर लेगा और फिर आपको next करना है फिर आपको यह आएगा अब यहां पर जो है जो system हमने जो मैं आपको बताए कि इसके लिए आपका जो है आपके PC का name और password वो थोड़ा नेसेसरी है तो यहां पर आपका हो गया username आपको वही जो आपने हमने देखा थोड़े पहले account info में फिर password आपका जिसकी थूरू आप करते हो confirm password अगर आप यह नहीं करते हो अगर आप चाहते हो कि नया बनाना तो यहां पर create new कर सकते हो कुछ भी name आपको डाल करके तो आपको नया नहीं मिल जाएगा और नया password मिल जाएगा पर अगर आपका पुराने वाले में आपको access करना है window में तो आप इससे कर सकते हो त और अगर caps में है तो caps में small में तो small में फिर system password और यह अब यहां पर अगर आपको सेम सेम window पर करना है तो आप इसको अटा दो next मारा जाएगा और यह next हो गया next हो गया यह आपका installation बस complete होने वाला है इसके बाद हम इसको कैसे start करेंगे और कैसे जब इसमें file create कर सकते हो वह हम देखते है अब कारवन पांच minute maximum लगते है अगर आप downloading थोड़ा अगर आप कर रहे हो अगर dotnet 3.5 अगर आप download करते हो तो थोड़ा time लग सकता है वह आपके internet speed पर पर depend करता है कि आपके speed क्या है एक और जीज़ अगर आपके पास dotnet 3.5 installation के बाद अगर आपको setup continue नहीं होता आप से अगर आपकी system में नहीं आता है तो आप अपने PC को उसी sequence में restart कर दो तो आपको जो है नेक्स्ट प्रोसेस इंस्टोलेशन आली वो आ जाएगी तो इसका प आपका अपना PC जो है वो जाके menu में और आपका restart कर दोगे तो वो system आपको फिर जो है next step देगा आपको installation की यह प्रोलम बहुत होती है और Windows 10 में ज्यादा प्रोलम होती है यह बारी तो इसलिए especially आपको थोड़े यह ध्यान देना है यह हो गया और हमको जो है इसके server की requirement नहीं है तो आप इसको install जो है server पे इसको unclick करके और फिनिश कर दो तो यह हमारा install हो गया अब actually में आपका कि Windows 7 में अगर आप install कर रहे हो तो आपको यहां पी जो है वो इसका shortcut बन के आ जाता है और Windows 10 में कर रहे हो तो इसमें नहीं आता है तो बेटर गया आपका कि हम इसमें जाते है आपका और C drive यहां पे हमार पास program file cross86 और यहां पे आपका wonderware नाम से एक folder बना होगा in touch हो गया यहां पे आप I press करो in touch आपको मिल गया तो इस पे right click करके और send to desktop कर दो उसको create shortcut और यह आपका जो है वो install हो गया और इस पे double click करक आपके जो है वो हम बाकी जो step हो आ रहा है yes और यह दो file मेरी पहले से बनी हुए है तो इसमें से आ रहा है बाकी जो है वो आपको यहां पर option मिलेगा और आप उसको चला सकते हो तो भब धन्यवाद आपका आपने वीडियो को देखा प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब कर और वीडियो ज़़़़़़ सेयर करें धन्यवाद